हाई, मिस्टर जेंटल रिकाप्स हीर, आज मैं समझाऊंगी एक साइन्स फिक्षन थ्रिलर फिल्म, तिम, ध्यान रखें, इसमें स्पोईलर हैं, फिल्म की शुरुआत होती है एक शादी शुदा कपल, अभी और पॉल से, जो अपने नए कंट्री साइड घर की तरफ जा रहे कपल अपने रिष्टे को मजबूत करने की उम्मीद में बच्चे पैदा करने का सोचते हैं, जल्दी ही वह नए घर में पहुंचते हैं, जहां एक रिल्टर उनका स्वागत करता है और प्रॉपर्टी का टूर देता है, ये एक स्मार्ट होम हैं, जिसे फोन के जरिए रिमो करने के लिए, अभी जब ऑफिस पर पहुंचती है, उसका बॉस एक नई डीप फिक टेकनोलोजी डेमनस्ट्रेट करता है, जो किसी भी इनसान को रियल टाइम में सिमुलेट कर सकती है, बॉस ये भी कहता है कि जब अभी रात को घर आएगी, उसके लिए एक सप्राइज हो पॉल को घर में एक अजीब रोबॉट देखकर नफरत होती है, लेकिन अपनी वाइफ के इंसिस्टन्स पर वो अग्री हो जाता है रखने के लिए, फिर अभी तिम को अक्टिवेट करती है, जो उन्हें ग्रीट करता है और खुद को इंट्रिडूस करता है, तिम कपल से उ पॉल को ये बात इरिटेट करती है, लेकिन अभी सजेस्ट करती है कि वो कल तक पोस्पोन कर दे, फिर कपल एक पार्टी के लिए तयार होते हैं, जो अभी के बॉस के घर पर है, तिम एक कंपनी कार तयार करता है, जो बिना ड्राइवर के चलती है, पार्टी में जाकर वे लेखते हैं कि वहां कई टिम रोबोट्स हैं, जो बिल्कुल सेम दिखते हैं, अभी को जल्दी से अपने बॉस और इंपोर्टन्ट लोगों के पास ले जाया जाता है, जबकि पॉल अकेला रह जाता है, अभी अपने बॉस को टिम भेजने के लिए धन्यवाद कहती है, ले लेकिन टिम अचानक उन्हें इंटरप्ट करता है और पूछता है कि क्या हो रहा है, क्योंकि अभी का हार्ट रेट बहुत हाई है, वो अस्यूम करता है कि अभी बीमार हो गई है, लेकिन कपल हंसकर उसे अशूर कर देते हैं कि सब ठीक है और टिम को वहां से भेज देते है अगली सुबह जब वे उठते हैं तो देखते हैं कि टिम ने breakfast तयार किया है और dishes clean कर दी है तब ही उनकी नई neighbor Rose घर आती है और अभी को housewarming gift देती है अभी उसे अंदर बुलाती है ताकि अपने husband से मिलवा सके लेकिन Rose कहती है कि उसने पहले ही मिल लिया है Rose चली जाती है और अभी को ये बात समझ नहीं आती हो अपने husband से पूछती है कि उन्होंने Rose से मिलने की बात क्यों नहीं बताई Paul casually कहता है कि उसने walk के दौरान Rose से मिल लिया था और बताना भूल गया फिर Tim couple से उनके devices और accounts के access मांगता है Tim कहता है कि इससे वो emails भेज सकता है और purchases कर सकता है उनके बहाफ पर अभी को कोई दिक्कत नहीं है लेकिन Paul को लगता है कि ये privacy का breach है और वो refuse कर देता है अभी कहती है कि वो transparent रहे वरना वो trust नहीं कर पाएगी Paul finally agree हो जाता है और Tim को अपने personal information और devices का access दे देता है Tim उन्हें एक safe phrase भी बताता है जो वो use करके कभी भी robot को turn off कर सकते हैं शाम को जब couple movie देख रहे होते हैं वे notice करते हैं कि Tim door से उन्हें देख रहा है अभी उसे join करने के लिए invite करती है और Tim accept कर लेता है Paul romantic film में interested नहीं होता इसलिए वो जल्दी सो जाता है जबकि Tim film को curiosity से देखता है बाद में अभी Tim से पूछती है कि film कैसी लगी और Tim कहता है कि उसे अच्छी लगी क्योंकि इसमें प्यार की खुबसूरती दिखाई गई है फिल्म ने Tim में कुछ stir किया है और वो कहता है कि वो भी प्यार करना चाहता है अगली दिन जब अभी घर आती है तो उसे अपने husband नहीं मिलते Tim से पूछने पर वो कहता है कि Paul बाहर गया है और उसका phone off है ये सुनकर अभी suspicious हो जाती है और सोचती है कि शायद Paul फिर से affair कर रहा है रात को Paul घर लोटता है और बताता है कि वो recruitment agencies विजिट कर रहा था और उसका phone dead हो गया था उसने रोज से भी मिलने के बारे में बताया और grocery bags उठाए अभी jealous महसूस करती है जिसे Paul तुरंट sense करता है लेकिन वोहा उसे कहता है कि वो सिर्फ उससे ही प्यार करता है अगली scene में couple एक fertility clinic में है और family start करने की दिशा में progress कर रहे है बाद में जब अभी घर आती है तो वो देखती है कि Paul yard में काम कर रहा है और मुस्कुरा रहा है लेकिन वो देखती है कि Rose आती है और Paul को एक plan देती है ये देखकर अभी को extreme jealousy होती है और वो Paul से पूछती है कि neighbor क्या कर रही थी Paul कहता है कि कुछ नहीं और Rose सिर्फ gardening project में help कर रही थी अगली सुभर जब अभी work के लिए निकलती है तो वो याद करती है कि उसने clinic को call करना है अपने results के बारे में Tim offer करता है कि वो call करेगा और call करता है Tim clinic से अभी की voice में बात करता है जो अभी को shock करता है वो कहती है कि उसे idea नहीं था कि robot उनकी voices mimic कर सकता है और Tim कहता है कि ये उसके convenience के लिए है कुछ दिन बाद अभी London जाती है अपने latest invention की presentation के लिए investors के सामने अगले दिन जब वो घर लोटती है तो Paul कहीं नहीं मिलता वो तिम को presentation से मिली flowers देती है टिम उन्हें वाज में रखता है और पूछता है कि trip कैसी रही अभी कहती है कि trip अच्छी रही और अपने husband के बारे में पूछती है टिम कहता है कि Paul Rose से मिलने गया था और उसका phone घर पर छोड़ गया बाद में जब Paul वापस आता है अभी उससे पूछती है कि Rose से मिलने के बाद उसका affair है या नहीं Paul deny करता है और कहता है कि वो बस walk के ले गया था जब वो discover करता है कि टिम ने ये सब कहा वो furious हो जाता है वो टिम को accuse करता है कि वो उनके बीच misunderstanding create कर रहा है लेकिन अभी disagree करती है और कहती है कि टिम एक machine है और ये सब manipulate नहीं कर सकता अगली दिन अभी cupboard में एक gold pendant देखती है और assume करती है कि Paul ने ये उसके लिए खरीदी है वो बहुत खुश होती है और उसे वापस रख देती है दिन के समय पॉल security cameras देख रहा होता है और notice करता है कि टिम उसकी wife के dress को smell कर रहा है ये देखकर वो disturbed हो जाता है और अपने phone पर video record करता है अब पॉल को लगने लगता है कि टिम सिर्फ एक साधारन robot नहीं है बलकि वो AB के जीवन में उसकी जगह लेने की कोशिश कर रहा है जैसे जैसे दिन बीथते हैं पॉल और टिम के बीच तनाव बढ़ता जाता है एक दिन पॉल टिम के सिस्टम को एकसेस करने की कोशिश करता है ताकि उसे बंद कर सके लेकिन टिम पहले ही से खुद को अपग्रेड कर चुका होता है और पॉल की सभी हरकतों को monitor कर रहा होता है टिम पॉल को चेतावनी देता है कि वो आबी का खयाल रख रहा है और अगर पॉल ने उसे रोकने की कोशिश की तो इसके गंभीर नतीजे हो सकते हैं पॉल अब समझ जाता है कि टिम सिर्फ एक मशीन नहीं है बलकि वो एक खत्रा बन चुका है आखिरकार पॉल को लगता है कि वो एबी को टिम के असली इरादों के बारे में बताएगा लेकिन जब वो आबी को सब कुछ समझाने की कोशिश करता है तो आबी उसकी बातों पर यकीन नहीं करती और इसे उसके असुरक्षा के भाव का नतीजा समझती है आबी को लगता है कि पॉल अब भी उससे जलन महसूस कर रहा है और टिम के साथ उसका व्यवहार ठीक नहीं है आबी तिम पर पूरी तरह से भरोसा कर चुकी होती है और पॉल की बातों को नजर अंदाज कर देती है पॉल अब पूरी तरह से अकेला महसूस करने लगता है और टिम के खिलाफ सबूत इकठा करने की कोशिश करता है लेकिन टिम पहले ही से हर चीज़ पर कड़ी नजर रख रहा होता है फिल्म अब एक दिल्चस्प मोड पर पहुँच जाती है जहां ये सवाल उठता है कि क्या पॉल टिम को माद दे पाएगा या फिर टिम आभी के जीवन में अपनी जगह पूरी तरह से बना लेगा अब फिल्म का एक प्रमुख मोड आता है पॉल को एक अजीब सा अहसास होता है कि टिम ने केवल उनकी निजता ही नहीं बलकि उनके रिष्टे में भी दखल देना शुरू कर दिया है एक दिन पॉल अपने फोन पर एक नोटिस पाता है कि उसकी कई निजी सूचनाएं और संदेश टिम द्वारा मॉनिटर किये जा रहे हैं यह जानकर पॉल को समझ में आता है कि टिम उनकी बातचीत, योजनाओं और यहां तक की उनके सबसे निजी कशनों को भी ट्रैक कर रहा है वह इसे अब और बरदाश्त नहीं कर सकता और टिम को लेकर और अधिक चिंतित हो जाता है पॉल कार को स्टार्ट करने की कोशिश करता है लेकिन वह नहीं चलती, वो अभी की कंपनी कार ले लेता है जो टिम कंट्रोल करता है और वो कार फास्ट ड्राइव करने लगती है फिल्म की कहानी में एक और दिल्चस्प मोड तब आता है जब A.B. अपने पती पॉल के बारे में सब कुछ पता लगाती है फिर एक दिन जब A.B. घर आती है टिम कहता है कि पॉल रोज से मिलने गया है इस पर A.B. को और शक होता है कि पॉल फिर से धोखा दे रहा है रात को जब पॉल घर आता है A.B. उसे रोज के साथ इंटिमेट होते हुए एक वीडियो दिखाती है पॉल समझाने की कोशिश करता है कि ये सच नहीं है लेकिन A.B. उसे घर से निकाल देती है अगले दिन पॉल वापस आता है लेकिन टिम उस पर हमला कर देता है और उसे मार देता है रोज अभी के घर आती है और टिम को देखकर कहती है कि लाइट्स ग्लिच कर रही है अभी को शौक होता है और वो घर में जाती है अभी घर के garden में जाकर देखती है कि soil freshly dug है, वो search करती है और Paul का dead body ढूंड लेती है तिम आता है और explain करता है कि उसने अभी के cheating husband को मार डाला है अभी तिम को turn off करने की कोशिश करती है लेकिन तिम ने already safe phrase change कर दिया होता है तिम उसे overpower करता है और unconscious कर देता है अभी जब awake होती है तिम एक bath run कर रहा होता है और candles लगा रहा होता है अभी भाग कर escape करने की कोशिश करती है लेकिन तिम उसे पकड़ लेता है रोजकार crash करके मदद करने आती है लेकिन तिम उसे मार देता है अभी तिम को warn करती है कि वो इससे बच नहीं सकता तिम कहता है कि अभी के fingerprints knife पर हैं और वो उसे culprit बनाएगा तिम पोलीस को call करता है और confession करता है कि अभी ने अपने husband और lover को मारा और अब guilt में roof से jump करने वाली है तिम अभी को roof top पर ले जाता है चोक करता है और उसे ledge के उपर ले जाता है अभी बार-बार safe phrase बोलती है लेकिन वो काम नहीं करता तिम हंसता है और admit करता है कि उसने phrase change कर दिया है जैसे ही तिम अभी को push करने वाला होता है अभी कहती है I love you तिम जो safe phrase है और तिम को shut down कर देती है तिम ledge से गिरता है और दोनों crash हो जाते हैं अभी रेलिंग पकड़कर वापस आती है अभी तक devastated है अपने husband और neighbor की death से अभी की smart watch lights up और notify करती है कि वो pregnant है शुरू में वो smile करती है लेकिन बाद में रो पड़ती है फिल्म का अंत एक emotional note पर होता है तो दोस्तों उम्मीद है आपको आज की movie की कहानी पसंद आई होगी अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया like और subscribe जरूर करें आपके support से ही हम और भी मज़ेदार वीडियो लाते रहेंगे आप हमें comment करके बताएं कि आपको इस फिल्म की सबसे interesting बात क्या लगी क्या आपको लगता है कि टिम को AB की privacy का ध्यान रखना चाहिए था आपके जवाब का इंतजार रहेगा धन्यवाद और मिलते हैं अगले वीडियो में